किए आएफ। आज आएफ। किया जा रहा है किस कारण किया जा रहा है और क्या रोस है है। यह वह वह जैए आज किया जा रहा है यह प्य scalk farm company के ऊफ़ान कम्पनी कारण क्या है क्या है वह समय इसम लोग तेज को सोर दो Troya कंपनी सरकार के द्वारा रेश्टर्ड थी कंपनी ने 35 साल काम किया है कंपनी को जबरजस्ती सरकार ने चिटफंड बान करके बंद कर दिया था जो 2014 में कर दिया था 2014 से आज तक ये सारे लोग दरदर की ठोकरे खा रहे हैं कोट से लेकर के सुप्रीम कोट तक लोग जा चुके हैं सुप्रीम कोट का ओडर भी 2016 को आचपा है मगर अभी तक केबल 5000 तक का ही बुगतान सेवी के द्वारा और लोडा कमेटी के द्वारा किया गया है अगर इसी तरह से इन्होंने पेमेंट किया तो कम से कम पेमेंट मिलने में 10 साल लगेंगे यह लोग चाहते हैं कि जो धीमी गती से यह लोग काम कर रहे हैं उसको बहुत तेजी से किया जाए और यह लोग सब सुप्रीम कोट को तक अपनी आवाग उठा रहे हैं और नौतारिक को जो हमारी सुप्रीम कोट में डेट है उस डेट पर सभी लोग वहाँ त्यार हैं जाने के लिए और कह रहे हैं कि हम डारेक्ट सुप्रीम कोट में जा करके अपनी पीडा रखेंगे और उनसे पूछेंगे कि भाई आप जो है इस पेमेंट में देरी क्यों कर रहे हो भारतिय लोक से बादल इस चिटफंड के मुद्निक को आगे लेकर बढ़ रहे है क्या आगे की तैयारी है क्या आगे की कर नटिमेटम दे दीया है सेवी को नोडा कमेटी को और जो है इड़ी को कि अगर आपने इन पीडित लोगों का पेमेंट जल्दी से नहीं किया तो हम इस आंदोलन को इतना तेज और करेंगे कि आपको इसकी जिम्बेदारी स्वेम लेनी होगी फिर आप हमसे नहीं कहेंगे सरकार को क्या चती होगी